हेलो दोस्तों, वेलकम वेकों, तो दोस्तों हारना या जीतना वो अपने हाथ में नहीं होता है, अपने हाथ में होता है training करना, महिनद करना और dedication करना, अगर हम ने अपनी तर्ब से पूरी मैनद किये और फिर भी अगर हम लोग हार जाते हैं तो उस व мнеदा नहीं बोलेंगे, विकोज हमने तो अपनी दर्वसे पूरी मैनत की है और इस लाइन को इस मोटर को एस क्रिशम ने प्रूव किया है बिकुस S करेंगे वे बहुत साही लीग आता रहता है उसने लीग हारी है जैसे की 키ंटो लिग, gosto लिग HOW रिए लिग Chernobyl लिग युण लिएलो लिग में यूनो लिग और कीलोज लिग इस साही ही लिग उसने हारी है आखिकार क्या रीजन रहे होंगे कि S in Rob's bag को हार गया यार इतना अच्छा बंदा इतनी ट्रेनिंग करने वाला बंदा इतने पावफुल पोकेमोन होते हुए भी केसी हार गया आज की वीडियो में हम लोग यह दिसकसन करेंगे हर एक लीग बेटल को हम एक बार फिट से देखेंगे और उसके उपर डिकोडिंग करेंगे और लेसि वीडियो में हम लोग यह देखेंगे आखिकर एक क्या फिर से जीत गया अंची कारण रह आखिरां क्या करह न रहे कि आ obec कर लिक्स हार गया हर एक लीर के अलग लग कारन रहे तो सा再 लीक को एक बार हम फिर से देखने वाले हैं और यह देखेंगे कर इस ओर रसображ ली लोलान बैटल फरंटेयर केसे जीत गया ब्यूकों ये काफी सोकिंग ट्विस्ट थे पोकेमोन कमपनी वालों के आज की वीडियो में रेडियो हो दोस्तों काफी तरह मलजा आने वाला है हम टाइम ट्रावल करने वाले हैं तरह में टाइम टावल करके हर एक लीक को देखेंगे तो चलो वीडियो को श्राट करते हैं वीडियो को लाइक अदो चैनल को सेस्क्राइब दो चलिए, शुरू करते हैं किसे आएस नहीं कैसे क Cancer Co ब ऑट जयए तयो मोटी काहिए पढ़ने क्षय कारते हैं कबीली तारीफ थी फिर केंटो लीग में आते ही उसनी तब ही मचा दी चार टेनर्स को हरा दिया अलग लग फिल्ड में और यार दो एक से शोकिंग पोकेमोन देखने को मिले एस के चम के चुकि भाई बहुत जदा पावरफुल थे पोकेमोन जैसे की किंगलर और मग दोरों पोकेमोन ने शांदार सी परफॉमेंस दिखाई चुकि कोई भी एस का पोकेमोन कर नहीं पाया तो मैं ताइम टाफल कर गया है आगी हूँ । मुझे तो यहां पर सिर्फ और सिर्फू रिची दिकाई दे रहा है ऐस के चम यहां पर है नहीं सो मुझे अहां पर देखने से ऐसा लग रहा है कि Ace Ketum जो है वो लेट हो गया है जो कि काफी बुरी बात है और लेट होटे होटे सुकर PGO भी गायल हो गया है तो यार काफी बुरी बात हो गया है तो यार मैच फिनिस हो गया है और मुझे हाँ पर देखने को मिला एस की बहुत साई गलती, एस की पहली गलती ये थी Pokemon League हाने की, वो ये थी कि उसमें सिर्फ वो सिर्फ पांच Pokemon को Carry कर रखा था, जो कि सबसे बड़ी मुसीबत होगी थी एस केचम के लिए, अगर वो 6 Pokemon साइट से Mark या फिर Kingler रखता, तो एस साइट Pokemon League जीट जाता, Kingler होता, तो वो या रिची के जिपो को अराम से हळा देता, बट एस ने ऐसा किया ने, और मुझे ये समदनी आ रहा है, कि एस राइजार को Carry क्यू करता था, अगर वो बात नहीं मान देता था, एस को Presence of Mind रखना चाहिए था, अगर वो अपनी पूर इस Mark से काम लेता, और Pokemon को सही से को Training ने दी, और तीसरा है ये, कि वो Team Rocket की बातूमा आ गया, इसी वज़े से वहाँ पर लेट भी बहुंचा और PGO भी गाया लो गया, तो इस तीन गलतियों के विज़े से, वो केंटो लीग हार गया, अगर ऐस ये गलतिया ना करता, तो साइड ही हमको Orange League की जरनी देखने को मिलती, सो हां हारा जो कि Pokemon की स्क्रिप्ट में लिखा हुआ था, राइटर्स ने ऐसे ही तई किया था, ये रीजन की वज़े से, वो केंटो लीग हार गया, फिर ये जाता है Orange League में, Orange League में उसने काफी अच्छी बहतरीन परफोमेंस की थी, यानि चारो जिम में उसके Pokemon ने नह उसने पर पुराने Pokemon जैसे की Taurus का यूज किया, जो कि सच में काबिली तारीफ थी, पिछली बाद उसने माक और उनका यूज नहीं किया था, रिची एकलाफ बैटल में, बट इस बाद उसने ड्रेकर खिलाफ यूज किया, और दूसरा ये, कि इस बाद उसने चाहिजार का यूज किया, पूरी चाहिजार को पूरी ट्रेनिंग दे दी थी, जो कि काबिली तारीफ है, बिकोज अगर चाहिजार यहां पर नहीं होता, तो ये, साइद या, ड्रेगनाइट को इतना वीक कर पाता, और पिकाचु उसको हरा पाता, तो या, और इस बाद चाहिजार भी पूरी तरीके से सही हो गया था, और हाँ, एस ने ट्रेनिंग भी की, और सबसे बहतीरीन बाद उसने पुराने पकेमन का भी यूज किया, और इस वाइज लीक जीत गया, और इस बड़ी लीक थी नहीं कि उसको अलग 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 टेनर को हरा ना था, वैस उसको ड्रेक को ह हरा दिया, और जीत किया ओरेंज लीक, तो आप लोग समझी गया होंगे, एस ओरेंज लीक क्यों जीता, फिर एस जाता है जोटो रीजन में, जोटो रीजन में उसने बहुत सारी जिम बैटल फाइट की, बट क्लेर के साथ जो जिम बैटल थी, ड्रेकन टाइप जिम में, व पूरी मेनज के साथ आया, उसने पर चाईजार को यूज किया, और उसने गेरी को तो हरा जिया, जो कि सबसे बड़ी विक्टरी थी, बट बार में आया, अपन सब का सबसे बड़ा डेविल मैन, यानकि इविल मैन, इविल नहीं बोलेंगे, बट विराइवल था, तो ऐस थ देखने को मिली, यानकि दोस्तों देखो, एक तरफ था एस का चाईजार, और दूसरी तरफ था हेडिसन का ब्लेजिगेन, एस इसलिए हारा, विकुज एस को पता ही नहीं था, ब्लेजिगेन जो बंदा है न, वो यार फाइटिं टाइप का भी है, फायर टाइप के साथ, तो दोस्तों, एस कैसे हरा पाता ब्लेजिगेन को, उसे पोकेट एस के पास जानकारी नहीं थी, कि यार ब्लेजिगेन जो है, फायर एंड फाइटिं टाइप का पोकेमोन है, अगर एस को ये बार पता होती न, तो अपर चाईजार के साथ फ्लाइइं टाइप मूँ से, वो ब्लेजिगेन को दो मरित्म हरा देता, बर एस को ये बार पता नहीं थी, डैस वाई, एस अराम से हार गया पोकेमोन लीग, जोटो लीग, जो कि ऐसा नहीं होना चाहिए था, एक तरफ सा यार ब्लेजिगेन, दुश्य तरफ सा चाईजार, दोनों और यार काफी बहत्रीन दोनों पोकेमोन ने, बर एड दी एंड चाहिजार हार गया, जो कि सबसे बुरी बात थी, साय से मुझे ऐसा लग रहा है, कि यार ब्लास्यों के सार बैटल में चाहिजार थोड़ा सा वीग पढ़ गया था, उसी वजए से उसका असर हमको हैरिसन के बैटल में भी देखने क मिला, so that's why, Ace को कुछ भी जानकारी नहीं थी, कि यार ब्लेजिगन को कैसे हराना है, वो अलग होविन लीग में, होविन लीग में, होविन लीग में वो काफी अची परफॉमेंस करता है, जिम बैटल में जो ने परफॉमेंस की, पाई सरफ अलगी लेवल की थी, खास कर या स्वेलो और पिकाचु की जो जोड़ी वाली जिम बैटल थी, कमाल की थी, फिर होविन लीजन में आते ही, उसने बहुत साई टेनर्स को हराया, बट बार में उसको फाइट करनी थी, अपने प्यारे दोस मोरीशन से, मोरीशन को हरा देता है, बट बार में जो बंदा आता है oton वो आता है, टाइसन को केसे हरा पफाईगा हमाराência के जब हूँ कंपकू काफ़ी फॉफुफुल ट्रेनर। साहिसन के मियंत नोके को हरा दिया, सब कार्यूर। उसे बचोरे रेना साए से उससके कूछ स्रिक्रेट भी करा हूंगे तो इस प्रिकाछू को बारे में जब कुस्त पता नहीं था इस कार्ट हो सकता है कि एक कार्ण हो सकता है. तैसन के म्याउट के खिलाफ पिकाचु ने पहले वाले Pokemon Metagross से थोड़ी बहुत फाइट की थी तो डैस वाई Pikachu वहाँ भी थोड़ा वीक पड़ गया था और एस का जो ग्रोवाइल था वह एक Metagross जैसे Pokemon को हरा नहीं पाया चुकि इससमें काफी सरमनाग बात थी तो डैस वाई एस जो बंदा है ना वो होविन लीक हार गया विकोज ओ ग्रोवाइल ने अच्छर परफरमेंस नहीं दी और टैसन के म्याउट को सब कुछ पता था पिकाचु के बारे में इन दो रिजन की वज़े से एस होविन रिजन में चक्ना चूर हो गया हार गया फिर एस याता है Battle Frontales एस ने Battle Frontales में बिल्खुल तरीके से काम किया था यानि कि दोस्तो उसने अपने पुराने Pokemon का यूजज किया मैं आपको जब जब बोला है यही बोला है कि अगर ऐस अपने पुराने Pokemon का यूजज करे जो कि दिखाता है कि Ace कितना दरा पावफुल बनता जाला था Battle Frontair में इसका एक ही कहान है कि पुराने Pokemon, पुराने Pokemon की वज़े से ही वो Maze जीट गया था उसने अपने Charizard का भी साइस ही यूज़ किया था, Charizard ने Legendary Articoon को हरा दिया Picardos ने Legendary Reggie Eyes Pokemon को हरा दिया जो कि दिखाता है जब जब Ace ने पुराने Pokemon का यूज़ किया है, Ace जीता रहता है So yes दोस्तो Ace के Charizard, Pikachu पुराने Pokemon की मज़द से और अपने दिमाग की वज़े से Ace जीता Battle Frontair So दोस्तो यह कान है कि Ace Battle Frontair बहुत अराम से जीत गया फिर Ace जाता है Sinnoh Region में, Sinnoh Region में बैटल जो थे काफी अच्छी तरीके से फाइट कर रहे थे Ace जीता है काफी अच्छी Pokemon को केज करता है Pokemon जैसे की Bujuil, Infernab, या फिर अपना Star Aptor, यह तिनो Pokemon ने कमाल कर दे था और Ace जाता है Sinnoh Leak में, वह या Pokemon League में उसने बने सबसे बड़े डाइवल पोल को हार दिया और यहीं आता है पहला पॉइंट Ace Sinnoh Leak क्यों हारा, पोल को तो हार दिया था बर उसकी वज़ेसे उसका इंफनेप था पूरी तरीके से जख्मी हो गया था आने वाली बैटल टोबियस के खिलाफ हो या इंफनेप को यूज नहीं कर सका उसने यूज गया अपने सेप्टाइल पिकाचू और बागी के Pokemon को यूज गया तो कि अच्छी बात थी और सेप्टाइल गिबल इन सबने मिलकर यार टोबियस के डाकरागे को हरा दिया था तो साब साब यहां पर Pokemon Company मालों ने ऐसा टेनर लाके खड़ा कर दिया तिसको एस हरा ही नहीं पाएगा तो यहां सिंपल सी बात है टोबियस इसा लेजेंडरी टेनर जिसके पार लेजेंडरी वो मिशिकल Pokemon है उसको कोई हरा ही नहीं सकता तो हमारा Ace भी नहीं हरा पाया यहां पर हाने का दो कारण है पहला Ace Infinite को यूज नहीं कर पाया दूसरा यह को टोबियस के बारे में कुछ भी बता नहीं था तीसरा यह कि टोबियस बंदा है ना वह एक मिस्ट्रियस टेनर है और मिस्ट्रियस टेनर को हरा पाना सबसे बड़ी मुश्किल होती है सबसे अबसे बीडार निठीन वें बमें कुछ ब्रमार्न एक में पीज सबसे बारे मारा पन्या थान नहीं सबसे पात विकश्डा थे वो इतनी जादा पावफुल नहीं थी, Pokemon fully world नहीं थे, और Pokemon को इतनी जादा ट्रेनिंग नहीं मिली, इसी बदे से उनको जादा अच्छे मूज आते नहीं थे, So that's why, Ace को Pokemon स्नाइबी हो गया, पिकनाइट हो गया, वो बहुत बुरी तरीकरी से हार गय, So yes दोस्तो, Ace को पूरी ट्रेनिंग करनी चाहिए थी, ट्रेनिंग नहीं की, that's why, वो हार गया यूनिवाल लीग, But, अगली जो लीग है, केलोस लीग, उसमें वो केसे हार सकता है, बला, आप ही सोचो दोस्तो, केलोस लीग में Ace ने अपने सबसे best performance दी, यान की यार पोकेमोन को fully world किया, बहुत दरह पावफुल पावफुल पोकेमोन को केस किया, पोकेमोन को पुरी ट्रेनिंग दी, और सबसे अच्छी बात, पोकेमोन को बहुत दरह अच्छे अच्छे मूज सिखा है, बट फिर भी वो एलान से हार गया, देखते हैं के Ace एलान से क्यों हारा, तो यार फाइनल बैटल में देखते हैं, एलान यह यूज गया था, पहले ही वीग हो गया था, उसने यार सोवेर का सेटाल को हराया था, उसके तुरेंट बाद यार मैच स्टार्ट हो गयी थी, एलान के साथ, इसी वज़े से ग्री निंजा थोड़ा सा वीग पढ़ गया था, और दूसरी पॉइंट यहां पर यह आता है, कि एलान के चाईजार को ज़्यादा एक्सपीरियंस है, यारन के उसने बहुत साथ मेगा एवलेशन वारे पोकेमोन को हराया है, और इसे वज़े से उसने एस को यार बहुत बुरी तरीके से हारा जिया, बुरी तरीके से नहीं, ग्री निंजा ने भी बेस्ट परफॉमेंस थी, बट यार कुछ माइक्रो सेकंड, कुछ फिक्शन ओफ सेकंड की वज़े से, ग्री निंजा हार गया, यार चाईयगा भी हार गया था, ग्री निंजा भी हार गया था, बट यार चाईयगा में थोड़ी सी पावर बच गई थी, थोड़ी सी एस्वी बच गई थी, तो दोस्टों यार वो अराम से जीट गए, तो दोस्टों यहार मैं मैं मेरा personally opinion बताता हूँ, इस को Cellos League जचिता देना चाए था भी गो यार इतना बेशवेंस परफोमेंस एस ने किसी भी रिजन में नहीं किया इतनी पावफुल टीम एस की कभी भी नहीं मनी इतना मैचूरalled इस हमने कभी बुरी बात लगी तो हमें आगो कान बताई दी है कि यार जो सामने वार अपोंडेंट था वो कुछ जादे ओर पावर्फुल पकेमोन था इसलिए ग्री निंजा हार गया और पहले से स्थोड़ा वीक पड़ गया था एसलिए और पावर्फुल वाला पुटी पावर वाला पीकाचू और दूसरा है यार क्यूटी पाई एराउलेट पोकेमोन ऐसी पोलौकेमोन की टीम की चलते पोन टैरेनर हार सकता है ? सब्सक्राइब बैर तैकर और एक पोलौकेमोन को तो में इस ब्लंस सबीसे कहते। अर्ध एकार ऑन पंश पह जितते है जिती गए के समीần ने एस को जीता जिया अगर पिकाजु को पास इतना experience नहीं होता तो साइध यह जीत पाता तो या दूसरा टोड़ा के जो पोकेमोन था जो के इंसेंटरों में वोल होगे था उसने भी काफी अची परफॉमेंस दी थी और इंसेंटरों के वज़े से भी एस अलोरा लीग जीत सबसे बैस टीम मैं से एक है यह कान है पर लेकाजु को कफे रहा एक्सपिररियस होगया था दूसरा को दोसरी है एक सारी पोकेमोन M जीतेगा बीगोर इसवाइब फिर इस विस्वार्वल इतनी तरह पावफुल दिखाई जा रही है कि पुछे हो मत्यार शुड़ो लेजेंडरी वोमोन से मिश्ड़ो लेजेंडरी फिकाचु हो गया गेंगार हो गया फार्फेश हो गया इतनी पावफुल टीम की होते हुए यहार नहीं सकता हार ने के चैंसे काफी ज़र रखका में पर फिर भी एस यह थोड़ा सा भी की चांसे मुझे लग रहे हैं तो यार वहार एगा पोकेमोन राइटर्स की वज़े से विकोज यह मेरे साफ से साथ प्रेमोन राइटर यह नहीं चाहेंगे कि यह जीट जाए यार आपके उपर करता है कि यह आप क्या चाहते हो यह चाहते हैं यह फिर नहीं पर इसको जीटाना चाहते हैं यह बताना और दुसरा आप बताओ आप मेरी इस opinion से agree करते हो या फिर नहीं करते और या वीडियो को जोड़ से like करना चैनल को subscribe करना और ये मस सब पकेविस का answer दो कि ये कौन सा पकेमोन है and bye bye